कमर घुटनों में दर्द होना, जोड़ों में दर्द होना, सूजन होना या फिर गैस होना पेट में, पेट में बहुत ज़्यादा गैस बनना, इनडाइजेशन की प्रॉब्लम होना, ब्लॉटिंग की समस्या होना या फिर मोटापा की समस्या होना, किडनी स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहना, फैटी लीवर की प्रॉब्लम होना, बैड कोलेस्ट्रॉल की प्रॉब्लम होना, पथरी की शिकायत होना, गठिया की शिकायत होना, पाचन दुरुस्त ना रहना,
या फिर पुराने से पुराने कब्ज से आप परेशान हैं, घुटने का ग्रीस खत्म हो गया है, कैल्शियम की कमी बनी रहती है, गर्दन में जकड़न, गर्दन में दर्द, सर्वाइकल पेन की प्रॉब्लम है, हाथ पैर में सुन्नपन की समस्या है, उंगलियों में दर्द, अर्थराइटिस जैसी समस्या से आप परेशान हैं।
तो आज मैं आपके लिए ऐसी घरेलू उपाय लेके आई हूँ जो बहुत ही आसान सी है और इसके इस्तेमाल से आपकी ये सभी प्रॉब्लम बहुत ही आसानी से ठीक होने वाली है। ये ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आपने बहुत सारी दवाइयाँ खाई दवाई खाते होंगे, आपको बहुत सारी साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिलती होगी और कुछ ही दिनों में ये सभी प्रॉब्लम रिटर्न भी हो जाती होगी।
जैसे ही दवाई
लेकिन आज मैं जो रेमेडी लेके आई हूँ ये आसान सी घरेलू उपाय है, बहुत सारे साइंटिस्ट ने इस पर रिसर्च किया है, ये हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देती है और इसका इस्तेमाल करने से ये सभी प्रॉब्लम ठीक होने वाली है। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं ये कह सकती हूँ क्योंकि ये आजमाया हुआ है, बहुत जल्दी वर्क करती है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी मिले और ये छोटा सा वीडियो आपकी ये सभी प्रॉब्लम को ठीक करने में, आपकी होल लाइफ, पूरी लाइफ को स्वस्थ बनाए रखने में बहुत हेल्प करने वाली। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली, अपने चाहने वालों को, ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक कर ले, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर ले ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे।
फ्रेंड
आज मैं जो रेमेडी लेके आई हूँ ये एक बीज है। ये ऐसी बीज है जो आपके घर के किचन में अभी भी मौजूद है और इस बीज का सेवन करने से आपकी ये सभी प्रॉब्लम ठीक होने वाली है। बस इसे खाने का, इसे सेवन करने का सही तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि किस प्रॉब्लम में आपको इसे किस तरह से लेना है। सारा इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मैं शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को पूरा देखिएगा फ्रेंड ताकि आपको पूरा जानकारी मिले और आप हमेशा स्वस्थ बने। फ्रेंड, ज़्यादातर बीमारियाँ पेट से ही स्टार्ट होती है और ये जो बीज है पेट की सभी बीमारियों को, लगभग सभी बीमारियों को ठीक करने का ताकत रखती है यदि आप इसे सही तरीके से खाने का जान लिए तो। इससे आपके जोड़ों का, घुटनों का दर्द हमेशा ठीक रहेगा, हड्डियों का दर्द ठीक होगा, मांसपेशियों में दर्द बना रहता वो ठीक होगा, घुटनों का ग्रीस का प्रॉब्लम खत्म होगा, बाल और त्वचा से रिलेटेड जितनी समस्या वो सब ठीक होगी, पुराना से पुराना दर्द आपका हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा और पेट के गैस से आपको हमेशा के लिए छुटकारा मिलेगी और यूरिक एसिड का दर्द ठीक होगा, अस्थमा के प्रॉब्लम है, सांस लेने में दिक्कतें हो रही है वो सभी प्रॉब्लम ठीक होगी, बैड कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल हो जाएगा जिससे आप हार्ट की शिकायत या किसी भी तरह की नसों के ब्लॉकेज से आप बचे रहेंगे और पेट के कीड़े को भी ये ख़त्म करता है और पेट के कीड़े का प्रॉब्लम से
रहती है।
स्किन प्रॉब्लम होती है, Joint प्रॉब्लम होती है, छाती में पानी भर जाती है, लीवर का प्रॉब्लम आ सकता है, ये सभी प्रॉब्लम को ये ठीक करने का ताकत रखती है, कीड़े को ही ख़त्म कर देती है, जिससे कि आपकी बहुत सारी बीमारी अपने आप ही ठीक होने लगती है, मांसपेशियों का दर्द ठीक करती है।
पेट
और इस बीज का नाम है अजवाइन। जी हाँ फ्रेंड, कई साइंटिस्ट ने रिसर्च किया है इस पर। अजवाइन में इतने सारे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जो आपकी बहुत सारी बीमारियों को ठीक करने का अकेले ही ताकत रखती है।
मेडि
यदि आपको घुटनों में दर्द है, ग्रीस का प्रॉब्लम है, कैल्शियम की कमी हो गई है, कमज़ोर हो गई है हड्डियाँ, गर्दनों में दर्द रहती है, सर्वाइकल पेन से आप परेशान हैं, हाथ पैर सुन्न रहता है, नसों में ब्लॉकेज की समस्या है, उंगलियों में दर्द रहती है, अर्थराइटिस गठिया जैसी प्रॉब्लम से आप परेशान हैं,
तो आप इस रेमेडी का सेवन कीजिए और देखिए आपको इसके कितने चमत्कारी फ़ायदे देखने को मिलते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको अजवाइन लेना होगा। तो यहाँ एक चम्मच अजवाइन को आप तवे में भून लीजिए, लो फ्लेम में आपको इसे भूनना है।
और इसका अच्छे से पाउडर बना लीजिए और एक कप गुनगुना पानी में इसे एक चम्मच अजवाइन का पाउडर को मिला करके सुबह शाम आपको डेली खाना है करीब पंद्रह दिन तक।
तो
आप देखिए ये सभी प्रॉब्लम आपको हमेशा के लिए ठीक होने वाली है। यदि आपको खांसी और अस्थमा की प्रॉब्लम है, गैस की प्रॉब्लम है, यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है, या फिर ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, या फिर आपको डायबिटीज़ की समस्या है, ये सभी प्रॉब्लम है तो आपको इसे थोड़ा सा तरीका चेंज करना है खाने का। इसे आपको आधा चम्मच अजवाइन लेना है, इसे आपको भूनना नहीं है, अजवाइन को बिल्कुल नहीं भूनिएगा। और प्लस आपको क्या करना है कि दो कप पानी में ये आधा चम्मच अजवाइन को उबाल दीजिए और जब ये एक कप पानी बच जाए तो इस पानी को आपको तीन बार दिन भर में पीना है थोड़ा थोड़ा करके। इसी से आपकी ब्लड प्रेशर कंट्रोल रहेगी, डायबिटीज़ कंट्रोल रहेगी, खांसी और अस्थमा की प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, गैस की प्रॉब्लम ठीक होगी, यूरिक एसिड कंट्रोल रहेगा और हड्डियों में यदि ग्रीस खत्म हो गई तो वो भी ठीक हो जाएगी। बस आपको खाने का थोड़ा तरीका चेंज करना है और देखिए आपको कितनी बड़ी बड़ी चमत्कारी फ़ायदे आपको इसके देखने को मिलते हैं। I hope आप सबके लिए वीडियो बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है, तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो को जल्दी से लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बगल में आने वाले बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। Stay safe and stay healthy.